गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे बेसी पार्ट फर्स का वेपर सेकेंड सेल बायोलोजी एंड जिनेटिक्स इसमें हम पढ़ेंगे सेक्शन भी नूकलियर और गिनाइजेशन इसमें हम जाएंट क्रोमोसोम्स को आज स्टडी करेंगे इससे पहले की क्लासिज में हम क्र जाएंट क्रोमोसोम्स क्या होते हैं जाएंट और पॉलिटीन क्रोमोसोम्स पॉलिटीन क्रोमोसोम्स आर अल्सो नोन एज जाएंट क्रोमोसोम्स पॉलिटीन क्रोमोसोम्स जाएंट क्रोमोसोम्स कहलाते हैं वर डिस्कवरड बाय बाल्बेनी इन 1881 इन लावल सलाइवरी ग लेंट्स में 881 में बालबेनी ने पॉलिटीन क्रोमोसोम को देखा जो जाएंड क्रोमोसोम यह इंटरफ़ेज क्रोमोसोम सोते है जो की इंसेक्ट शेल्स में प्रेजेंट होते हैं Cells with polytine chromosome differ from mitotically dividing cells. जो polytine chromosomes होते हैं, differ होते हैं mitotically dividing cells से. These cells undergo repeated round of DNA replication without cell division. यह जो cells हैं, यह repeated इन में DNA replication होता है, कोई cell division नहीं होता है. This is called endosmosis endomitosis. यह endomitosis कहलाता है, means जो cells होती हैं, polytine chromosomes की, यह mitotically divides होती हैं. यह इन में vitrogral division होता है. यह repeated round of DNA replication, इन में DNA replication होता रहता है, repeated round होते हैं, कई बार DNA replication होता है, जबकि cell division नहीं होता, यह कहलाता है endomitosis. both bands and interbands in polytine chromosomes contain genes. जो bands हैं, interbands हैं, polytine chromosomes में, इन में genes होते हैं, and expand to give off balbine rings. और इन में puffs होते हैं, यह puffs को होती हैं, जो balbine rings कहलाती है, puffs के समान structure इन से निकलती है, expand होती है, that is called balbine rings. the puffs are side, where RNA is being synthesized, यह puffs के समान structure होती है, यह यहां पर sites होती है, जहां RNA का synthesis होता है, देखिए यह दिखाई दे रहा है, chromosomal puffs दिखाई दे रहे हैं, डार्क बेंड और इंटर बेंड दिखाई दे रहे हैं, यहां आमने जैसा की बताया, पॉफ के समान structure होती है, आप देखिए, बोद बेंड से इंटर बेंड इंटर बेंड इंटर बेंड इंटर बेंड इंटर बेंड बेंड हैं, lamb brush chromosomes, polyting chromosomes होते हैं, और lamb brush chromosomes होते हैं, अब lamb brush chromosomes क्या होते हैं, lem brush chromosomes was first observed by flaming in 1882 in amphibian oocytes, polyteen chromosomes को balvinin ने देखा था और lamb brush chromosomes को 1882 में flaming ने देखा था, amphibian oocytes में, सबसे पहले देखा गया था इट डेवलप्स ड्यूरिंग डिपलोटीन स्टेज ये इनका डिवलप्मेंट कब होता है डिपलोटीन स्टेज ऑफ माइटोटिक प्रोफेज जूरिंग ऊजनेसिस इन ऊसाइड औफ मैनी एनिमल स्पीसीज एक्सेप्ट मैमल जब मियोटिक डिवीजन होता है मियोटिक डिवीजन में उजनेसिस के समय डिपलोटीन स्टेज होती है जो प्रोफेज स्टेज में डिफरेंट डिफरेंट स्टेज होती है अनकी सब स्टेजें डिपलोटीन का स्टेज होती है इसमें उसाइट में many animal species में ये देखा गया है The lembrus chromosomes are mutic bivalent Each consisting of two pairs of sister chromatids held together by cage meter जो lembrus chromosomes हैं Are mutic bivalent ये mutic bivalent होते हैं और हर एक में दो pair of sister chromatids के होते हैं जो की साथ साथ रहते हैं by cage meter जो दो pair रहे हों साथ साथ रहते हैं cage meter तो lembrus chromosomes are meant to assist in fulfilling the high demand for transcript during oogenesis जो lembrus chromosomes हैं इनका ये assist करते हैं Demand को fulfill करते हैं transcription के समय जब oogenesis के समय transcription process होती है उस समय high demand होती है ये high demand को assist करने का काम करते हैं lembrus chromosomes the lateral extension of in lembrus chromosomes are surrounded by a matrix of ribonucleoprotein that contain nascent RNA chains जिनमें नेसें नेसेंट RNA chains भी होती हैं यहां हम lembrus chromosome का diagram देखते हैं कर्माटिन जॉइनिंग एडजिसेंट क्रोमसोम ये दिखिए आप जॉइनिंग दिखाई दे रही है अगेन हम देखते हैं तो lembrus chromosome watch first object by flaming in amphibian oocyde lembrus chromosome को सबसे पहले flaming ने amphibian oocyde में देखा था यह develops होते हैं डिप्लोटीन स्टेज जो मियोटिक डिवीजन है उसमें डिप्लोटीन स्टेज में जब oogenesis होता है और बहुत सारे animals में oocyte का formation होता है उस समय यह develop होते हैं lembrus chromosome मियोटिक बाइवलेंट होते हैं हर एक में दो पेयर sister chromatids के होते हैं जो की की एजमेटा के साथ रखते हैं आप देखिए दो पेयर दिखाई दे रहे हैं हर एक में दो पेयर होते हैं sister chromatids के diagram में आप देखिए दो पेयर दिखाई दे रहे हैं दोनों साइड में one by one उपर आप देखिए paired lembrus chromosome से यह दिखाई दे रहे हैं lembrus chromosomes are meant of assist fulfilling the high demand of transcription during oogenesis यह transcription के समय जो high demand होती है उस समय इसको fulfill करने या काम करते हैं the lateral extension in lembrus chromosomes are surrounded by matrix और जो lateral extension होते हैं उनमें जो निकल जाते हैं यह ribonucleoprotein होते हैं यह nascent RNA chains बनाने या काम करते हैं आप देखिए lateral extension दिखाई दे रहे हैं यहां पर extended chromatin loops यह दिखाई दे रहे हैं दोनों साइड में तो आज हमने पढ़ा polytine chromosome को आरे में कि polytine chromosome या giant chromosome इनको किसने discover किया प्लस इनका कैसे formation होता है देन प्रम प्रेटिन क्रोमसों में क्रोममियर्स होते हैं क्रोमाटिट्स होते हैं और कैसे इनका जो दोनों साइड में यह paired साइड में रहते हैं और इनमें कैसे क्रोमाटिन लूप बनते हैं यह हमने study किया thank you हुआ हुआ है लूआ है भी जोगुआए है लूआ है